रिल्स वाली बहू प्रग्या को रिल्स बनाने का बड़ा ही क्रेस है और वो दिन भर रिल्स बनाती रहती है खाते, पीते, घुंते, फिरते, घर में, कॉलेज में रिल्स बनाने के कारण प्रग्या पूरे कॉलेज में हाइलाइटेड है जहां उसकी रिल्स सभी को पसंद आते हैं वहीं मनिशा चिंता में डूबी रही है एक रोज जब खाते हुए प्रग्या रिल्स बना रही होती है तब मनिशा कहती है एक मिनिट पी चैन नहीं है इस लड़की को यह नहीं कि खाना तो आराम से खाले लेकिन नहीं आरे थोड़ी दे रिल्स नहीं बनाओगी तो आस्मान नहीं तूट पड़ेगा मनिशा की बात का प्रग्या पर जरा भी असन नहीं होता और वो खाते खाते रिल्स बनाती रहते हैं दिन बितने लगते हैं और देखते देखते प्रग्या का कॉलेज भी खत्म हो जाता है आई दिन कुई न कुई मनिशा को प्रग्या की शादी करवाने का सुचाव दे जाता है सब छीकी कहते हैं प्रग्या की शादी करते लिए चाहिए अपने घर के काम काज में व्यस्त हो जाएगी तो खुदी ये रिल्स और नाजगाना बंद हो जाएगा अगले दिन विकी अपने माता पिता के साथ प्रग्या की घर पहच जाता है और प्रग्या साढ़ी पहने हाथों में चाई की ट्रेलिये की सामने आती है अब भीकी को पसंद है तो हमें भी बहुँ पसंद है पहन जी आप बारात की तयारी कीजिए एक बार लड़का लड़की अकेले में बात कर ले तो अच्छा रहेगा हाँ हाँ क्यों नहीं मनिशा विकी को प्रग्या के कम्रे में भेशती है जहां प्रग्या पहले से ही रिल्स मना रही होते है तब ही विकी गयता है आ गया आपके साजन जी हमारे साथ ये रिल्स कम्प्लेट करती तो और भी अच्छा रहता अच्छा जी अब आ ही गया है तो बनाएं लेती हूं आपके साथ दोनों मिलकर रिल्स बनाते हैं जब वी मीट और तुरंट पूस्ट पे कर देते हैं फिर विकी कहता है जब आप साड़ी में चाय लेकर आएं अब मुझे लगा कि कहीं मैं घलत घर में तो नहीं आ गया आप सही है दोनों की शादी पक्की हो जाती है और शादी की दिन भी प्रग्या रिल्स बनाने से चुपते नहीं यहां तक की बारात की समय भी नाच्टे हुए रिल्स बनाती है सभी लोग प्रग्या के तारिफ के पूल बात देते हैं और प्रग्या नाच्टी, गाती, अपने ससुराल जिल जाती है सब कुछ अच्छा चल रहा होता है प्रग्या यहां भी दिन बर हर चीज की रिल्स बनाती रहती है लेकिन कुछ दिनों के बार जब सुनीता कहती है पबू, ये रिल्स के साथ साथ कुछ काम भी कर लिया करो वैसे तुझे और क्या-क्या बनाना आता है मम्मी जी बैसे तुसम कहते है कि मैं सब कुछ अच्छा बनाती है लेकिन मुझे लगता है कि मैंगी अच्छा बना लेती है हाँ कॉफी भी अच्छा बना लेती है और मुझे तो सबसे अच्छा बना लेती है हैं अच्छा अच्छा सुनीत अपना पाथा पकड़ लेती है और कहती है बहु कुछ खाना बनाना भी सीख लेती हूं मम्मी जी मैं लंबी प्लानिंग कर रही हूं जल्दी ही मैं इतनी फेमस हो जाऊंगी कि मुझे पैसे मिलने लगेंगी हम दोनों सास बहु राज करेंगी राज ना कर काम करेंगी और लोगों की तर लाइन लगेगी हमसे मिलने के लिए तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या बहु हासी मजाग तक छीक है लेकिन इस तरह घर नहीं चलते जितना जल्दी हो इस घर के तौर तरीकों को सीख लो प्रग्या मूँ घुमाकर चली जाती है और तुरंट उसी वक्त एक रील बनाती है ये देख सुनीता का गुस्सा साथ विया अस्मान पर चला जाता है और विकी की घर आती ही सुनीता उसे सब कुछ बताती है विकी भी अब प्रग्या की इन हरकतों से परिशान हो जाता है तुम टेंशन मतलो ममा मैं देख लूँगा विकी कमरे में जाता है तो देखता है कि प्रग्या रिल्स बना रही है विकी बड़े ही प्यार से प्रग्या से कहता है प्रग्या, इन सब के लिए मैं तुम्हें मना नहीं कर रहा हूँ लेकिन फिर भी हर वक्त तो ये अच्छा नहीं लगता ना समझने की कोशिश करो, मुझे भी तुम्हारा थोड़ा वक्त चाहिए मैं जब आफिस से आता हूँ, तुम मुझे समय देने की जगा इसी में लगी रहता है तुम ज्यादा ही सूच रहा है, तुम भी मेरे साथ व्रिल्स बनाओ ना, तुम्हें भी बहुत अच्छा लगेगा अगर तुम्हें अपना रवया नहीं बदला तो मैं तुमसे दूर चला जाऊंगा तुम्हें रिष्टा लेकर आये थी, मुझे लड़कों की कमी नहीं थी और ना आज है विकी दर्वाजा पटक कर चला जाता है, धीरे धीरे विकी प्रग्या से दूर होता जाता है एक रोज मनीशा प्रग्या किस सुराई कुछ से मिलने जाती है, तब सुनी था उससे कहती है पहन जी, अब आई है तो कुछ दिन यहां रह कर जाईएगा, आप ही का घर है हाँ ममी, बहुत दिन होगे तुम्हारे साथ एक भी रिल नी बनाई मैंने प्रग्या तुरंट अपने फोन में विल्स आंकल लेएगा, यह सब मुझ से नहीं उत्रा क्या, पहन जी, आप कुछ कहती नहीं क्या इसे जब आप ही कुछ नहीं कर पाई, तो मैं घर ही क्या सकती हूँ, सास तो वैसी ही बनाई है शाम को घर की लाइट चली जाती है, और मनिशा प्रग्या से कहती है मेरे घुटनों में बहुत दर्द हो रहा है, तु लाइट का कुछ इंतसाम करना बेटा अच्छा, केंडल जला देती हैं ममा प्रग्या गाते हुए केंडल जलाती है, और खिड़की के परदे के पास रख देती है मनिशा, जिसे बहुत दर्ण जो रहा है, वो सो जाती है और प्रग्या हमेशा के तरफ में रिल्स में लग जाती है उदर केंडल की वज़े से परदा आग पकड़ लेता है और मनिशा के कमरे में आग लग जाती है सभी भागते हैं और विकी कमरे की आग बचाने में लग जाता है लेकिन तब तब मनिशा आदे जल चुगी थी मनिशा के हालत देख प्रग्या रोने लगती है विकी मनिशा को तुरंथ हॉस्पिटल ली जाता है और उसे एड्मिट कराता है विकी प्रग्या से कहता है देख लिया ना तुम्हारे इस नाज गाने की वज़़ा से आज तुम्हारी मा की जान जाते जाते रहेगे अब पता नहीं तुम और क्या चाती हुआ मैं कसम खाती हूँ हाथ से ये रिल्स बनाना छोड़ दूगी अस मुझे मेरी मावा अपस बिल जाए दो दिन बीच जाते हैं और मनिशा खत्रे से बाहता जाती है पेशन्ट अप ठी है आप लोगों इसे में सकते हुआ सब कोई मनिशा से मिलता है और प्रग्या सबकी सामें अपना फोन तोड़ देती है मुझे माव कर दू ममा मैंने तुम लोगों की बातों को नजन अंदास किया बिठा कोई भी चीज जरूरत से ज्यादा खराब है मैंने तुम्हें रिल्स बनाने से कभी मना नहीं किया लेकिन हर वाक्त एक ही चीज तो सही नहीं है मैं समझ गही हूँ ममा I'm sorry प्रग्या उस दिन से रिल्स बनाना छोड़ देती